गाउं में चलोगे क्यों वो गाउंवालों का फोन आया था प्रोटेस्ट कर रहे हैं गाउं में प्रोटेस्ट किस बात का अपना सरकारी स्कूल था ना बंद हो गया आरा यारा बंद नियों यहां मर्ज हो यह है मर्ज मतलब अपना गाम में दो सरकारी स्कूल थे दुनों में बचे कम खम थे अब दुनों को मर्ज करके एक स्कूल बना दिया वह तो बंद ही वहा है तो मैं इंग्रिश में बोल रहा हूं पूरे हरयाना में 300 से ज्यादा स्कूल बंद हो गए हैं पूरे देश में 50,000 से ज़्यादा स्कूल बंद हो गए हैं और ये तो शुरुआत है सरकार तो छाती ठोक के कह रहे हैं कि और स्कूलों को बंद किया जाएगा टीचर्स की पोस्ट को खतम किया जाएगा इसलिए गाउंवाले अलग अलग गाउं में प्रोट काने को तयार ही नहीं है तो उन स्कूलों को करेंगे क्या कर दो बंद एक बात बता तुम अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में नहीं बेचता तो सरकारी स्कूलों को खतम कर दो मेरे तो बच्चे ही नहीं हैं तो सारे बेश के बच्चों को खतम कर दो ये क्या लाजिक ह अर तु अपनी छोड़ एक बात बता सरकारी स्कूलों में जीतने टीचर्स हैं क्या वो अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में पढ़ाती हैं उससे भी बड़ा सवाल यह है कि वो अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में क्यों नहीं पढ़ाते हैं क्यों नहीं पढ़ाते क्योंकि सरकारी स्कूलों को पढ़ने लायक नहीं छोड़ा गया है स्कूलों में टीचर नहीं है शायद ही कोई ऐसा स्कूल हो जहां पर जितने टीचर्स की जरूरत है उतने टीचर हो बैठने के लिए ढंकी इमारत नहीं है कमरे नहीं है कई स्कूलों की तो छते गिर जाती है जिस वक्त क्लास चल रही होती है पीने तक का पानी नहीं है बैठने के लिए बैंच नहीं है यहां तक की टॉयलेट तक भी ऐसे होते हैं कि अगर कोई चला जाए तो मरीज बनके वापिस आए ऐसे स्कूलों में को अपने बच्चों को प होता यो हां सही बात ये बात सही कही अपने शहर में भी और बहुत सारे शहरों में अलग अलग स्टेट में कई स्कूल ऐसे हैं सरकारी स्कूलों की बात कर रहा हूं मैं जहां पर स्टाफ पूरा है ठीक ठाक विवस्थाए हैं साफ सफाई है इमारते वगरा बिल्डिंग्स वगएर अच्छी है उन स्कूल में जा के देखो आप teachers की बात करते हो अधिकारियों के बच्चे भी Unnotches सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं Unn carnival Addiction के लिए सिफारिशे लगते हैं admission नहीं हो पाते कौन नहीं चाहता अपने बच्चो को सरकारी स्कूलों में पढ़ाना कोई सरकारी स्कूलों को बनाए तो ऐसा जिसमें लोग अपने बच्चों को पढ़ाना चाहें तो बढा लो जब सरकारी स्कूल के टीचर्स बच्चों को अच्छा पढ़ाएंगे तो सरकारी स्कूल अपने आप अच्छे हो जाएंगे बता क्य हो जाएगा आपने आप गलत हो जाएगा शेर की मर्जी जिसको मर्जी खा जाए जिसको मर्जी छोड़ दे उसके मूड के उपर है यह रण की कैपस्टी है से तेज दौड सकता है तो बच जाएगा नहीं तो उसका शिकार हो जाएगा यह होता है जंगल राज करते हैं तो अपने आप काम नहीं करेगा उससे काम करवाना पड़ेगा इसलिए चेक एंड बैलंसी होते हैं जवाब दे ही तै की जाती है तो वो काम नहीं करेंगे या काम करेंगे यह देखने के लिए हेड मास्टरी या प्रिंसिपल को नियुक्त किया जाता है और सिस्टम यह मान कर चलता है कि वो प्रिंसिपल भी अपनी मर्जी से काम नहीं करेगा उसके ओपर भी यो की नियुक्ती होगी और वो भी अपनी मर्जी से काम नहीं करेगा उसकी जवाब देखी तैग करने के लिए डियो की नियुक्ति होगी डियो के उपर और अधिकारी होगा उसके उपर और अधिकारी होगा उसके उपर शिक्षा मंत्री होगा उसके उपर मुख्य मंत्री होगा यानि अगर कोई एक टीचर किसी स्कूल में सही से नहीं पढ़ा रहा है तो यह सिर्फ उस teacher का failure नहीं है सिर्फ उसकी घलती उसकी कमी नहीं है यह पूरे के पूरे system की शिक्षा मंतरी की मुख्य मंतरी तक की जिम्मेदारी है यह पूरा का पूरा system जब collapse होता है तब जाकर कोई करमचारी अपना काम सही से नहीं करता है हाद है यार तुम तो यह कह रहे हो कि मतलब हिंदुस्तान के हर्याना राज्ये के जीन्द जिले के किसी तसील के किसी गाउं के किसी कौने में बने हुए सरकारी स्कूल में एक अध्यापक पढ़ा नहीं रहा तो उसके लिए जिम्मेदार शिक्षा मंतरी उसके लिए जिम्मे सही से नहीं कर पा रहे हैं क्यों उसके स्कूलों से बच्चे कम हो रहे हैं तो किसकी जिम्मेदारी होनी चाहिए किस बात का शिक्षा मंत्री है वो अगर वो अपने स्कूलों को सही से नहीं चला पा रहा है तो उसको हटाऊ नोकरी से किसी और को लगाओ और क्या बात करते हो स इतने लोग खुले में शोच करने के लिए जाते हैं, सुभह चार बजे, पांच बजे उठके, बाहर कोन पोटी करने के लिए जा रहा है, उनकी गिंती यही टीचर्स करते हैं, कभी परिवार पहचान पत्र बनाने में ड्यूटी लगा दी जाती है, कभी कावडियों की सिवा करवाना चाहती है, इसलिए वो काम करवा लेती है, लेकिन यही सरकार नहीं चाहती कि यह टीचर्स स्कूलों में पढ़ाएं, इसलिए मैं भी मानता हूं, बहुत सारे टीचर्स अपना काम इमानदारी से नहीं करते होंगे, क्योंकि उनको पता है, कोई चैक अंड बैलेंस कोई जवाब दे ही नहीं है और सरकार खुद नहीं चाहती कि सरकारी स्कूलों में पढ़ाई हो ताकि बच्चे धीरे-धीरे स्कूलों से अपना नाम कटवा कर प्राइवेट स्कूलों में चले जाएं फिर स्टुडेंट्स की संख्या कम हो जाएं और सरकार को बहाना मिल लोग साफ सफाई रखने लग जाएं तो अपने आप स्वच्छता हो जाएगी लोग प्रदूशन फैलाना बंद कर दें तो अपने आप परियावरण अच्छा हो जाएगा एडमिरिस्टेटिव सिस्टम मे लोग अपने आप नहीं करते सिस्टम तै करता है कि आपको डेश चला रहे हो यह सत्संगभवन नहीं चल रहे या पर चल ठीक यह जो पढ़ा रही है यह नहीं पढ़ा रही है सेलरी पता हुआ हमकी कितनी है 70-80,000 प्राइवेट स्कूलों में भी टीचर हैं 20-20-25-25 अजार में इन से काफी अच्छा पढ़ाती है इनकी सेलरी इतनी क्यों है अब इस बात को तो क्या जवाब दूँ रूख एक बार एक लिस्ट में इसी की निकाली थे मैंने अपने देश में बहुत सारे लोगों को यह लगता है कि टीचर्स की सेलरी बहुत है लेकिन जो दुनिया के अच्छे अच्छे देश है ना जहां पर अच्छा एजुकेशन सि जाना टीचर्स की ओसत इंकम है पता कितना हुआ एक लाग को असी से गुना कर असी लाख रुपे सालाना बता महीने की कितनी सेलरी हुई जर्मनी में 63,000 यूरो वो भी लगबग 80 रुपे के बराबर है उसको भी 80 से गुना कर आगया जा निदरलेंड में 60,000 यूरो औस्ट आइरलेंड में 48,000 डॉलर देनमार्क में 47,000 यूरो औस्ट्रिया में 45,000 यूरो तुम लोगों को ये लगता है कि हमारे देश में टीचर्स की सेलरी तो पता नहीं बहुत ज्यादा है प्राइविट स्कूलों में तो 20,000 में पढ़ा रहे हैं जब सरकारी स्कूल वालों की 20, 20,000 रुपे सेलरी कर दोगे ना तो फिर 10,000 वाले आएंगे वो कहेंगे कि हम 10,000 में पढ़ाने के लिए तयार हैं और जब 10,000 सेलरी कर दोगे तो 5,000 वाले आएंगे और जब 5,000 कर दोगे तो 500 रुपे वाले आएंगे कि हम 500 रुपे में पढ़ाने के लिए तयार हैं और ज इतना नीचे जाओगे, बनना तो अमेरिका कनाडा है, लेकिन नीतिया तुम्हें सोमालिया जैसी चाहिए, इसलिए तो हमारे देश के जो अच्छे वैज्ञानिक हैं, वो मौका मिलते ही विदेश में कट लेते हैं, अच्छे इंजीनियर विदेश में चले जाते हैं, और अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे सकता है, स्वास्थे से मुफ्त होंगी, या फिर थोड़े बहुत खर्चे पर कोई भी अपना इलाज करवा सकता है, यह आई बात, मुफ्त, स्वास्थे से मुफ्त, शिक्षा मुफ्त, ट्रांस्पोर्ट मुफ्त, यह जो मुफ देता है? हाँ, 28% तक GST देता है, दुद दही तक के उपर भी tax है, पानी तक के उपर tax है, कहीं income tax, कहीं property tax, कहीं जुर्माना है, कहीं toll tax, गाडी लो तो tax, सुई लो तो tax, हवाई जाहज लो तो tax, 50 तर है कि tax देता है, पैदा होने वाले बच्चे से लेकर मरने वाले आदमी त लेकिन बदले में सरकार क्या देती है अगर बदले में सरकार हमारे बच्चे को एजुकेशन तक नहीं दे पाती बदले में सरकार हमारे बच्चे को हैल्थ सर्विसिस तक नहीं दे पाती तो किस बात का टेक्स भई बात पता है क्या है आज तो तुम लोगों की थोड़ी बहुत अवकात हो गई है कि भी पांच-दस हजार रुपे महीने के तो अपने चिंटू-मिंटू का पढ़ाने के लिए हम दे ही सकते हैं इसलिए क्या करना है सरकारी स्कूलों का करोबंध अपने चिंटू-मिंटू की चिंटा है लेकिन वो जो मन्रेगा के मजदूर हैं वो कहां से लेके आएंगे भई पांच-पांच-दस-दस हजार रुपे महीने की फीस उनके बच्चे कहां पढ़ेंगे मजदूरों के बच्चे गरीब किसानों के बच्चे उन लोगों के बच्चे कहां पढ़ेंगे जो ना तो किसी मल्ला के बेटे को अब्दूल कलाम देश के राष्टपती बनना था और नाहीं किसी चाय बेचने वाले के बेटे को प्रधानमंत्री बनना था जाके पढ़ लोगों का इतिहास जीवनियां कों से सेंट जोसफ कॉनवेंट स्कूल में पढ़े थे इन्ही सरकारी स्कूलों में पढ़के इतने बड़े लोग बने हैं और कॉनवेंट स्कूलों में अपने बच्चों को पढ़ा कर चोड़ा होने वालों याद रखना कुछ सा सालों के बाद अपने नहीं चिंटु मिंटु का नाम सरकारी कॉलेज, सरकारी उनिवस्टी, सरकारी आयाइटी, सरकारी आयेम, एनाइटी, सरकारी संस्थानों की लिस्ट में ढूंडते हुए मिलोगे, तब तो नहीं कहोगे, कि ना हम तो अपने बच्चों को सरकारी उनिवस यह पता है क्यों वहीं प्राइवेट यृश्टी से डिग्री करने वालों सो तो मानते भी नहीं लोग ये सही डिग्री होगी ज्बतार फर्जी हो यह रुदबा अज आज भी सरकारी संस्थानों का और कुछ साल पहले तक सरकारी स्कूलों का भी यही रुत्बा था लेकिन धीरे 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 हालात ऐसे कर दिये कि आज सरकारी स्कूलों को बंद करने की मांग वो लोग कर रहे हैं जो खुद सरकारी स्कूलों में पढ़कर यहां तक पहु सरकारी रेलवे को बंद कर दो यह सारी चीजें अगर सरकारी बंद हो जाएंगी यह सारी चीजे प्राइवेट हो जाएंगी तो पिर सरकार क्यों सरकारी होनी चाहिए 20,000 रुपे में शिक्षामंत्री मिल जाएगा 25,000 रुपे मुख्यमंत्री मिल जाएगा असल में तो फ्री में मिल जाएगा असल में तो उल्टा मुख्यमंत्री शिक्षामंत्री बनने के लिए पैसे देने वाले लोग मिल जाएगे इनको भी लिया प्राइवेट सिस्टम को स अच्छा का लड़का है सुबेरे आठ नो बजे स्कूल में जाना दो अठाई बजे वापिस आजे हैं संडे की छुटी कई बर सेटेड़े की भी छुटी फिर ओड़ी दिवाली मतलब छुटी छुटी पताने कितनी छुटी होती हैं तनखा साथ जार सतर जार रुपई और य पुली समस्या तो यह है ना मेरी बुआ का लड़का सरकारी लगा हुआ है मेरे चाचा का लड़का सरकारी लगा हुआ है मेरे पडोस में सरकारी लगा हुआ है पूरे महले में एक बच्चे को नौकरी मिल जाए तो सारे महले में आग लग जाती है इस जलन का क्या करेंगे बस लोगों को यह चाहिए, कि अभी हमारी एक आख फूटी हुई है, तो सामने वाले की दोनों फोड़ दो, और सरकार भी इस बात को बहुत अच्छे से समझ रही है, इसलिए तुम लोगों को बताती रहती है टाइम टाइम पे, कि आज हमने किसानों की दोनों आखे फोड़ देश तो उस दिन आगे बढ़ेगा जब खड़े होके कहोगे, कि सामने वाले की जो दोनों आखे हैं, वो सलामत रहनी चाहिए, और मेरी एक आख फूटी हुई है, उसका इलाज करवाओ, तब पता चलेगा, सरकार क्या करती है